हेई दोस्तू, स्वागत है अब से भी काओफर्वेटी.टीन के अमारे ओफिशेल यूटूब चैनल पर दोस्तो अचकी इस वीडियो में हम अप लोगों के लिए लाया है पाच भेतरिन सिग्रेट लाइटर्स और यहाँ पर आपको नॉर्मल से लेकर इलेक्ट्रिक तक हर टाइप सोर डिजाइन के सिग्रेट लाइटर्स देखने को मिल जाएगा और इन्हें आप सरफ सिग्रेट जलाने के लिए ही नहीं बलकि कैंडल्स बगरा और कई काम में इस्तेमाल कर सकते हैं तो ज़्यदा टाइम वेस्ट ना करते हुए सिधा स्टार्ट करेंगे हमारी इस लिस्ट को नंबर फाइब पर है एलके इगल सिग्रेट लाइटर दोस्तो यह लाइटर बहुत ही ज्यादा डियूरिबल लाइटर है क्योंकि इसका फुल बोडी मैटल से बना है और इसका जो विंटेस फ्लिप्ट अप डिजाइन है वो इसे बहुत ही ज्यादा स्टाइलिस बना देता है इसे इस्तमाल करना भी बहुत ही आसान है और यह ब्यूटेन गेस पर चलता है जिसे रिफिल करने के लिए इजिली आपको ऑनलाइन या ओफलाइन मार्केट में मिल जाएगा दोस्तो इस डिजाइन के सिग्रेड लाइटर को बहुत से लोग लेना प्रेफर करते है तो अगर आप भी उनी में से है तो ये प्रोड़क्ट आपको लगबग 30 रुपई के अंदर Amazon पर मिल जाएगा चाहे तो चेकाउट कर सकते है और इस लिस्ट की सभी प्रोड़क्स की बेस्ट बाइंग लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन ओक्स पर दे रखा है आप चाहे तो वहाँ से भी चेकाउट कर सकते है नमबर 4 पर है कॉपी क्लिपर सिग्रेड लाइटर दोस्तु इस प्रोड़क्ट को हमने उन लोग के लिए लिस्टिंग की है जिने लुक्स और डिजाइन वगएरा से उतना ज्यादा मतलब नहीं है सिर्फ अपना काम चलाना चाहते है और जैसी के आप देख पा रहे है इस पैक में आपको टोटेल 5 लाइटर्स मिलता है जो स्ट्रॉंग नाइलन मैटेरियल से बना है इन लाइटर्स को अब बहुत ही आसनी से रिफिल भी कर सकते है लेकिन दोस्तो कुछ कस्टमर्स का कहना है कि इनकी साइस थोरा छोटा है जो मेरे खहल से इन प्रोकेट फ्रेंडली बनाने के लिए छोटा बनाया गया है तो अगर आप सस्ता और सिंपल सिग्रेट लाइटर लेना चाहते है तो इस कॉम्बो पेक के तरफ जा सकते है जो आपको लगबक 300 रुपए के आसपास के प्राइस पॉइंट पर ये 5 लाइटर मिलने वाला है अब हमारे नमबर 3 पर है LK सिग्रेट लाइटर दोस्तो LK की ये लाइटर एक बहुत ही डिफरेंट लाइटर है और इस लाइटर में आपको बहुत ही शार्फ फ्लेम देखने को मिलता है जिसे आप चाहे तो एडजेस्ट भी कर सकते है इसमें दिया हुआ एडजेस्टेबल नूप के जरीए ये प्रोड़क भी easily refillable है और इसका जो nozzle है वो copper से बना है जो एक बहुत ही अच्छी बात है और जो body है वो ABS plastic material से बना है जो इसकी price point के हिसाब से ठीक ठाक है अब अगर हम इसकी price point की बात करे तो ये product आपको करीब 400 रुपे के आसपास के price point पर देखने को मिल जाएगा दोस्तो अगर आप एक अच्छा सा electric lighter के तलाश में थे तो आप हमारे number 1 या फिर number 2 में से किसी product के तरफ आप मूंत के जा सकते है और इस product को आप सिर्फ cigarette के लिए ही नहीं बलकि और कई चीज़े करने में इस्तमाल कर सकते है ये product electric होने के कारण इसके charge खतम हो जाने पर इसके साथ आने वाला USB के बल के मदद से आप इसे recharge भी कर सकते है और ये कितना charge हुआ है उसे आप इस product में धिया हुआ indicator light के थुरू track कर सकते है इनके अलावा भी यहाप आपको ignition switch और power on off switch जैसे और कई चीज़े मिल जाता है इस product की जो उपरी हिस्सा है वो stainless steel material से बना है जिसे आप 360 degree band कर सकते है और जैसी के आप screen पर देख पा रहे है ये एक बहुती premium look provide करता है तो दोस्तो ये product अपको करीब 700 रुपे के आसपास के price point पर मिल जाएगा जो इसकी features और specifications की सबसे एक reasonable price point पर आ रहा है नमबर 1 पर भी क्राट्स की ही और एक electric lighter है और ये lighter हमारे number 2 की electric lighter से भी ज्यादा advance है क्योंकि ये complete waterproof है जिस वज़े से आप इसे बारिश में भी बरही आसनी से इस्तमाल कर सकते है और ये flameless होने के कारण आप इसे हवा में भी इस्तमाल कर पाएंगे इस product को भी आप USB के बल के जरीए recharge कर सकते है जिसे 2 घंटा recharge करने पर एक हफता या फिर 100 से 300 बार यूज़ कर सकते है तो दोस्तो ये बहुत ही ज्यादा durable और useful होने के कारण इसका price भी थोड़ा ज्यादा है तो अगर आप traveling वगरा नहीं करते है तो मैं आपको इसे कभी भी recommend नहीं करूंगा आप हमारे इस list की बाकी products के तरफ भी जा सकते है तो दोस्तो ये थे 5 भैतरिन cigarette lighters अगर लगा हो तो इस वीडियो को एक like जरूर कर देना और ऐसी products related और भी informative और interesting videos के लिए हमारे चैनल को subscribe करने के साथ साथ bell icon को all पर कर दे तो आज के लिए वास इतना ही thank you so much for watching this video मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वन्दे मातरम